सब्सक्राइब करें और देखें हर मंडे एक खिला देने वाली हॉरर स्टोरी पहला आइकन प्रेस करना ना भूलें उसकी आंट ने उसे एक उईजा बोड ला कर दिया मैरी के आंटी को पता था कि उसे हॉरर स्टोरी और हॉरर नोविल्स बहुत पसंद है उन्हें ये भी पता था कि उसके लिए बहुत से लोग पहले से ही हॉरर नोविल्स लेकर आ रहे होंगे इसलिए उन्होंने उसके लिए एक उईजा बोर्ड ले लिया उईजा बोर्ड देखते ही मैरी खुशी के मारे चिल्ला उठी और उसे लेकर अपने रूम में भग गए उसने अपने साथ अपनी एक दोस्त को भी बुला लिया रूम में जाने के बाद वो दोनों लोग उईजा बोर्ड के इंस्ट्रक्शन्स पढ़ने लगी उसमें लिखा था एक स्पिरिट को बुलाने के बाद उसे वापिस भेजना बहुत जरूरी है बढ़ना वो स्पिरिट उस उईजा बोड को यूज करने वाले इंसान पर कबजा कर लेती है मैरी ने सारे इंस्ट्रक्शन्स पढ़े और उसने अपने दोस्त के साथ उईजा बोड यूज करना स्टार्ट कर दिया उन दोनों ने उईजा बोड के उपर एक ग्लास रखना और उस ग्लास पे अपनी उंगली रखना और पूछा क्या यहां पर कोई आत्मा है शुरू शुरू में तो कुछ नहीं हुआ लेकिन कुछ देर बाद कमरे की लाइट्स फिलिकर करने लगी और उईजा बोड का ग्लास राइट साइट पर बने येस की तरफ अपने आप चला गया वो दोनों लोग बहुत एक्साइटेड हो गए उन्होंने फिर पूछा क्या तुम एक चुडैल हो फिर से उईजा बोड का ग्लास राइट साइट पर बने येस की तरफ अपने आप चला गया वो दोनों ये देख कर बहुत ज़ादा अमेज़्ट थे और उस आत्मा से अलग-अलग परीके के सवाल करने लगे क्या तुम बता सकती हो कि ए नया साल मुझे क्या देने वाला है उईजा बोड बहुत तेजी से हिल कर उस पर बने अलफबेट पर जाने लगा F-R-I-N-D Friend ओ, मुझे एक नया दोस्त मिलेगा क्या तुम बता सकती हो कि इस नए साल मेरे परिबार के साथ क्या होने वाला है तभी ओईजा बोर्ड बहुत तेजी से हिल कर उस पे बने अलफवेट्स पे जाने लगा ये देखकर मैरी बोली ऐसे कैसे इस साल मेरी फैमिली के साथ कुछ तो होना चाहिए कोई तो एवेंट होगा फिर से वो ग्लास अलग-अलग अलफवेट्स पे चलने लगा ये देखकर मैरी और उसकी दोस्त बहुत जादा डर गया तभी नीचे से आवाज आई कि वो नए साल का और मैरी का बर्ड़े का केक काटने वाले है मैरी उईजा बोट को वैसे ही छोड़ कर अपनी दोस्त के साथ नीचे चली गए नीचे जाते ही केक काटने के लिए मैरी के हाथ में चाको पकड़ाया गया तभी अचानक उस घर के सारी लाइट स्प्लिकर करने लगी मैरी की आखें पूरी तखा से लाल हो गए उसने अपना मुख बराक करके इतनी सोर की आवाज निकाली कि उसका चबड़ा ही तूट कर नीचे गिर गया उसने उस चाकू से अपने पास खड़े अपने फैमिली मेंबर्स और सारे महमानों को मारना शुरू कर दिया तब ही उसकी दोस चिला पड़ी हमने उस आत्मा को वापिस नहीं भेजा उसने मैरी पर कबजा कर इससे पहले की वो अपनी बात पूरी कर पाती मैरी अपनी दोस की तरफ मुड़ी और उसे भी जान से मार दिया सारे महमान मैरी को देख कर उस घर से भाग जा इसके बाद मैरी या जो कोई भी उसके अंदर था वो अपनी कमरे में आ गया और उस उजिया बोर्ट की साथ खेलने लगा इस खौफनाक न्यू येर पे उस आत्मा को एक बहुत अच्छा दोस्त मिल गया था और अब जो भी उसके और मैरी के बीच में आता वो मार दिया जाता था अगर आपको एक कहानी अच्छी लगी तो हमारे चैनल खूनी मंडे को अभी सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करना बिलकुल मत भूलेगा खूनी मंडे टीम विचिस यह वेरी वेरी हैपी नुव यह